अब अक्षे कुमार पर मुसीवतों का पहार तूट पड़ा है क्योंकि अक्षे की आने वाली फिल्म लक्षमी बॉम को बैन करने की मांग सामने आई है क्यों आके रक्षे कुमार की मुवी को बैन करने की बात हो रही है इस पर हम आपके बीच बात करना चाहेंगी कि दरसल सुषान सिंग राजपूत के जो चाने वाले हैं वो बॉलिवोर इंडस्ट्री में बाकी फिल्मों को देखकर विल्कुल भी बरदाश्ट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि सुषान सिंग राजपूत को लेकर बहुत जादा तकलीव दे स्टेटमेंस सामने आ रहे हैं अब बैन करने के मांग इसलिए उटी है क्योंकि अक्षय ने ब्रॉड मामले में अब जाकर बात की है सुषान्त मामले में क्योंकि वो चुप थे अब अक्षय कुमार का बॉलोर हिस्तियोंने जहां साद्या वहीं ब्रॉग इन्डस्ट्री के पक्ष में बात करती बढ़नो नहीं हो पाया फिर लोगों ने उनके वीडियो के विरोध में भी बात की जी हाँ लोगों ने कहा कि अक्षे कुमार के फिल्म को जरूर बैन करने की जरूरत है सोशल मीडिया पर खास कर ट्वीटर पर तमाम ट्विट शेर किये जा रहे हैं बैन लक्षमी बॉम के नाम से जिसमें लोगों की नाराज़गी साफ इस बात की तरफ इशारा करती है कि अक्षे का वीडियो बना कर ड्रग मामदे में बॉलवूर के पक्ष में कहना और तो और तरीके से बात करना भी दर्शकों को पसंद नहीं आया किसी को भी ये पसंद नहीं आया वैसे हम आपको बताना चाहेंगे कि अक्षे कुमार को लेकर तमाम तरह की स्टेटमेंट अब सब अब तक उनके चाने वालों ने दी हैं फिल्म को बैन करने को लेकर क्योंकि अक्षे कुमार के फैन फॉलोइंग में भारी गिरावट आ रही है सुषांत के निधन की वजह से और ये ट्विट अगर आप पड़ रहे हो तो इस ट्विट पड़कर आपको अंदाजा लग गया होगा क्यों यूजर्स ट्विटर पर लक्षमी बॉम की ट्विट करने को लेकर कह रह है कि कोई भी बॉलवोड मूवी हमें अब नहीं चाहिए सुषांत के जाने के बाद बॉलवोड से इस तरह से दिल तूट गया है बॉलवोड इंदुस्री के चाने वालों का क्योंकि सुषांत के लिए बॉलवोड की कोई भी अभीनेता सामने आकर खाड़े नहीं थे कि वज़े से अक्षे कुमार के फिल्म को खास पॉपुलारिटी नहीं मिलेगी और कालिक्शन्स में भारी गिरावट आएगा कहा जा रहा है कोरोना की वज़े से अल्डेडी सिनेमा घर में जाने से लोग डर रहे हैं और इसके बाद अब अक्षे कुमार के लिए तमाम तरह क के स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं एक निकिता संग नाम की लड़की ने तो कहा कि लक्षमी बैं को लक्षमी बॉम फिल्म को बैं कर क्योंकि सुशान सिह राश्पूत को अभी भी जस्टिस नहीं मिली है नेक्ष नाइन इस रूम से तरपते की रिपोर्ट